Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 8th क्लास की इंग्लिश सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 23 को सॉल्यूशन के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं worksheet number 23, notice writing. यहाँ पर हम सीखेंगे कि किस तरह से नोटिस बनाए जाते हैं, नोटिस लिखे जाते हैं। Today let us learn how to write a notice, कि किस तरह से हम नोटिस लिख सकते हैं। A notice is a formal piece of information about an important event that is about to take place to inform a group of people. Notice जो है वो किसी भी फॉर्मल इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करने का एक मेथड है। नोटिस में हम क्या करते हैं कि मतलब बहुत सारे लोगों को, ग्रुप ऑफ पीपल, मतलब जब हमें एक बात, एक चीज़ किसी भी बहुत बड़े ग्रुप को बतानी होती है तो हम नोटिस बोर्ड पर एक नोटिस लगा देते हैं ताकि सब लोग उसको पढ़ें, अंडरस्टैंड करें और वो इन्फॉर्मेशन हर एक तक पहुंच जाए। तो it is usually displayed on the notice board. इसे हम कहाँ लगाते हैं? नोटिस बोर्ड पर। जैसे स्टूडेंट्स, आपके स्कूल में भी नोटिस बोर्ड है। यदि आपकी मैम को कोई भी मैसेज आपको कन्वे करना होता है, पूरे स्कूल को कन्वे करना होता है, यदि सिर्फ आपकी क्लास को कन्वे करना है तो वो आपकी क्लास में आके भी बोल सकती हैं, लेकिन अगर वो मैसेज उन्हें पूरी क्लास को, पूरे स्कूल को कन्वे करना है तो वो क्या करेंगी, नोटिस बोर्ड पर एक नोटिस लगा देंगी ताकि स्कूल के हर एक स्टूडेंट को वो नोटिस मिल जाए। तो इस तरह से ये नोटिस बोर्ड के ऊपर डिस्प्ले किया जाता है। Remember, a notice is always written in a box. हमेशा ये बात का ध्यान रखना कि जब भी आप नोटिस लिखते हैं तो आपको वो नोटिस एक बॉक्स के अंदर लिखना है। नाउ नेक्स्ट है, carefully observe the format of a notice below. देखिए यहाँ पर आपको नोटिस का फॉर्मेट दिया गया है। नोटिस हमेशा इसी फॉर्मेट में और इसी तरीके से लिखा जाता है। सबसे पहले आप नेम ऑफ योर स्कूल, अपने स्कूल का नाम लिखेंगे कि आप कौन से स्कूल से बिलोंग करते हैं। उसके बाद नोटिस, नेक्स्ट कि भाई हम नोटिस लिख रहे हैं, ये एक नोटिस है, फिर आपको लिखना है notice. Then date of issue, कि यह नोटिस किस डेट को लिखा जा रहा है, किस डेट को इशू हुआ है, तो आपको उसके बाद डेट डालनी है। डेट डालने के बाद आपको टाइटल ऑफ द इवेंट लिखना है कि किस टाइटल के ऊपर आप नोटिस लिखना चाहते हैं। जैसे कई बार हम इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि हमें आ, मतलब मॉर्निंग असेंबली में एक ज्योमेट्री बॉक्स मिला, तो वो जिसका है आके हमसे ले जाओ, तो हमारा मतलब नोटिस का टाइटल क्या है कि I got a geometry box. तो इस तरह से जो भी आपके नोटिस का टाइटल है उसके बाद आपको टाइटल लिखना है। टाइटल लिखने के बाद आपको बॉडी लिखना है। बॉडी मतलब डेट, टाइम, वेन्यू, कि आप अपने नोटिस में क्या डेट बता रहे हैं, क्या टाइम बता रहे हैं, क्या वेन्यू बता रहे हैं, कि किस जगह पर ये प्रोग्राम होना है, किस जगह पर आके हम आपसे ज्योमेट्री बॉक्स रिसीव कर सकते हैं, इस तरह से।
लास्ट में बॉडी लिखने के बाद आपको अपने साइन करने हैं, अपना नाम लिखना है, अपना डेजिग्नेशन बताना है। डेजिग्नेशन का मतलब कि आप लिखने वाले नोटिस जो हैं वो कौन हैं, किस हिसाब से, किस लिए नोटिस लिख रहे हैं। तो लास्ट में आपको बताना है कि आप हेड बॉय हैं, हेड गर्ल हैं, प्रिंसिपल हैं, टीचर हैं या क्लास टीचर हैं। तो इस तरह से लास्ट में आपको अपनी डेजिग्नेशन लिखनी है। तो जब भी स्टूडेंट्स आप नोटिस लिखेंगे तो नोटिस आप हमेशा इसी फॉर्मेट में लिखना। चलो नेक्स्ट देखते हैं, हमारे पास एक आ, आ, मतलब व्यू दिया गया है नोटिस का, तो उसे पढ़ लेते हैं। Now let us practice fill in the blanks using the above format and words from the clue box below. नीचे आपको क्लू बॉक्स में कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, आपको वो वर्ड्स इन फिलअप्स में फिल करने हैं। तो देखिए पहले नोटिस का, नोटिस क्या है हमारा, हम उसको पढ़ लेते हैं एक बारी। You are Anya Shaurya, the head boy girl of the school. आप आन्या और शौर्य के नाम से नोटिस लिख रहे हैं जो कि स्कूल के हेड गर्ल और हेड बॉय हैं। Write a notice to be put on the notice board of your school regarding food distribution camp organised by your school during the lockdown. आपको नोटिस क्या लिखना है कि लॉकडाउन के दौरान आपके स्कूल में फूड डिस्ट्रीब्यूशन कैंप लगा है। तो अब वो फूड डिस्ट्रीब्यूशन कैंप कौन से बच्चों के लिए है, कौन से पेरेंट्स के लिए है, किस दिन है, वो सब आपको अपनी नोटिस में लिखना है। आपके नोटिस का टाइटल क्या है, फूड डिस्ट्रीब्यूशन कैंप। तो चलिए पहले क्लू बॉक्स में जो वर्ड दिए गए हैं हम उन्हें एक बार उन्हें देख लेते हैं। Collect, schedule, follow, organised, lockdown, informed. अब देखिए सबसे पहले मैंने नोटिस में आपको फॉर्मेट बताया था, उसमें था कि सबसे पहले आपको अपने स्कूल का नेम लिखना है। तो यहाँ पर आप सब बच्चे अपने स्कूल का नेम लिखेंगे, X Y Z senior secondary school Delhi. मैंने एक्स वाई जेड लिखा है, आप अपने स्कूल का नाम लिखिए, S K V number two, S K V number one जो भी है तो लिखिए S Y Z senior secondary school Delhi. फिर नोटिस, उसके बाद ये नोटिस किस डेट को इशू हुआ है, डेट डालिए आप zero seven ten twenty twenty one. Now next notice का टाइटल क्या है, हमारे नोटिस का टाइटल क्या है, फूड डिस्ट्रीब्यूशन कैंप। अब आगे फिल कीजिए नोटिस का, नोटिस की बॉडी लिखिए। बॉडी में क्या लिखना होता है आपको, डेट लिखनी होती है कि नोटिस पे जो भी नोटिस हम लगा रहे हैं वो किस डेट को है, किस टाइम पर है और उसका वेन्यू क्या है। तो लिखिए, all parents are informed that due to lockdown a food distribution camp is organized by our schools for the classes for the students of the classes six to eight. सभी पेरेंट्स को यह इन्फॉर्म किया जाता है कि लॉकडाउन के दौरान एक फूड डिस्ट्रीब्यूशन कैंप ऑर्गेनाइज हुआ है हमारे स्कूल में, जो कि सिक्स से एट्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। Only parents of these students appropriate behaviour, only parents of these students will be allowed to collect the food. खाली सिक्स्थ और एट्थ क्लास के पेरेंट्स को सिर्फ यह अलाउड है कि स्कूल में आकर फूड कलेक्ट करें। Parents are requested to follow COVID appropriate behaviour specially inside the school premises. वह कोविड के सारे नियम्स को, सारे नॉर्म्स को फॉलो करें, जैसे मास्क लगाना, डिस्टेंस बना के रखना, हैंड्स को सैनिटाइज करना, इस तरह से। Bring your ward Ward's I card and bring carry big carry bag. अपने वार्ड का आई कार्ड ज़रूर लेकर आएँ साथ में, और साथ में एक कैरी बैग भी लेकर आएँ। The schedule of the camp is as follows. इसका शेड्यूल क्या है, डेट है, ये कैंप लगेगा हमारा टेंथ अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी अक्टूबर तक। टाइमिंग रहेंगे one P M to five P M और वेन्यू कहाँ पर लग रहा है food distribution camp, X Y Z senior secondary school में। अपने स्कूल का नाम लिखिए यहाँ पर आप सब। For further detail please contact the undersigned. यदि उसके बाद भी आप लोग कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए साइन पर आकर आप पूछ सकते हैं। जैसे आन्या और शौर्या ने लिखा है ये नोटिस, जो कि स्कूल के हेड बॉय हैं, हेड गर्ल हैं, X Y Z senior secondary school. Last में आप अपने स्कूल का नाम लिखिए। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखना, जब भी आपको नोटिस लिखना है आपको सबसे पहले स्कूल का नेम लिखना है, उसके बाद नोटिस लिखना है, नोटिस लिखने के बाद डेट ऑफ इशू लिखना है कि नोटिस किस डेट को इशू किया जा रहा है, उसके बाद इसका टाइटल लिखना है। अगर आप इनमें से कोई भी कंसेप्ट मिस करते हैं तो नोटिस में आपके मार्क्स कट सकते हैं। उसके बाद आपको इसकी बॉडी लिखनी है। बॉडी में मैंने आपको बताया क्या क्या चीज़ें आती हैं, डेट लिखनी है, उसके बाद टाइम लिखना है और डेट टाइम के बाद आपको उसका वेन्यू लिखना है कि नोटिस जो है वो कहाँ पर इशू किया जा रहा है, कौन सी जगह पर है। लिखने के बाद सबसे लास्ट में हम क्या लिखेंगे कि भाई ये नोटिस जो है वह उसको नोटिस को लिखने वाले की डेजिग्नेशन क्या है, सिग्नेचर क्या है, उसका नेम क्या है, मतलब हम उसके बारे में इन्फॉर्म करेंगे कि नोटिस किसने लिखा है। तो स्टूडेंट्स नोटिस का टाइटल आपको पता चल गया है। आप एक या दो नोटिस लिख के देखिए। जैसे एक मैं आपको एग्जांपल दे देती हूँ। मान लो आपको उसमें क्या कहते हैं मॉर्निंग असेंबली में कोई हंड्रेड रुपीज़ मिले हैं तो आप नोटिस लिख सकते हैं, मतलब हंड्रेड रुपीज़ तो नहीं, रुपीज़ की कोई पहचान नहीं होती, तो आप ना असेंबली में यूँ लिख सकते हैं, मतलब अपने नोटिस में यह लिख सकते हैं कि आपको असेंबली में एक रिंग प्राप्त हुई है, तो वह रिंग जिसकी हो वो आपसे आकर कलेक्ट करे। तो आपको इस तरह से एक नोटिस बनाना है और मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में कि आपने वो नोटिस बनाया या नहीं बनाया, आप बना पाए या नहीं बना पाए। तो स्टूडेंट्स ये था हमारी वर्कशीट का पूरा सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.